कच्छ का शिष्य भाव से शुक्राचार्य और देवयानी की सेवा में संलग्न होना और अनेक कष्ट सहने के पश्चात मृत संजीवनी विद्या प्राप्त करना। आप सभी मेरे दूसरे channel Puran with Abha Sharma Jawas में जाकर ब्रह्म पुराण और पद्मपुराण की श्रवण पुस्तिका का भी आनंद ले सकते हैं। पिछले अध्याय में हमने पुरु के पुत्र कर्तव्य की कथा सुनी। जन्मेजय ने पूछा, तपोधन, हमारे पूर्वज महाराज ययाति ने जो प्रजापति से दसवीं पीढ़ी में उत्पन्न हुए थे, शुक्राचार्य की अत्यंत दुर्लभ पुत्री देवयानी को पत्नी रूप में कैसे प्राप्त किया? मैं इस वृतांत को विस्तार के साथ सुनना चाहता हूँ। आप मुझसे सभी वंश प्रवर्तक राजाओं का क्रमशः पृथक पृथक वर्णन कीजिए। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, राजा ययाति देवराज इंद्र के समान तेजस्वी थे। पूर्व काल में शुक्राचार्य और वृषपर्वा ने ययाति का अपनी अपनी कन्या के पति के रूप में जिस प्रकार वर्ण किया, वह सब प्रसंग तुम्हारे पूछने पर मैं तुमसे करूँगा। साथ ही यह भी बताऊँगा कि नुहुषनंदन ययाति तथा देवयानी का संयोग किस प्रकार हुआ। इस समय चराचर प्राणियों सहित समस्त त्रिलोकी के ऐश्वर्य के लिए देवताओं और असुरों में परस्पर बड़ा भारी संघर्ष हुआ। उसमें विजय पाने की इच्छा से देवताओं ने अंगिरा मुनि के पुत्र बृहस्पति का पुरोहित के पद पर वर्ण किया और दैत्यों ने शुक्राचार्य को पुरोहित बनाया। वे दोनों ब्राह्मण सदा आपस में बहुत लाग डांट रखते थे। देवताओं ने उस युद्ध में आए हुए जिन दानवों को मारा था, उन्हें शुक्राचार्य ने अपनी संजीवनी विद्या के बल से पुनः जीवित कर दिया। अतः वे पुनः उठकर देवताओं से युद्ध करने लगे। परंतु असुरों ने युद्ध के मुहाने पर जिस देवताओं को मारा था, उन्हें उदार बुद्धि बृहस्पति जीवित ना कर सके, क्योंकि शक्तिशाली शुक्राचार्य जिस संजीवनी विद्या को जानते थे, उसका ज्ञान बृहस्पति को नहीं था। इससे देवताओं को बड़ा विषाद हुआ। इससे देवता शुक्राचार्य के भय से उद्विग्न हो उस समय बृहस्पति के ज्येष्ठ पुत्र कच के पास जाकर बोले, ब्राह्मण, हम आपके सेवक हैं। आप हमें अपनाइए और हमारी उत्तम सहायता कीजिए। अमित तेजस्वी ब्राह्मण शुक्राचार्य के पास जो मृत संजीवनी विद्या है, उसे शीघ्र सीख कर यहाँ ले आइए। इससे आप हम देवताओं के साथ यज्ञ में भाग प्राप्त कर सकेंगे।
राजा वृषपर्वा के समीप आपको विप्रवर शुक्राचार्य का दर्शन हो सकता है। वहाँ रहकर वे दानवों की रक्षा करते हैं। जो दानव नहीं है, उनकी रक्षा नहीं करते। आपकी अभी नई अवस्था है, अतः आप शुक्राचार्य की आराधना करने में समर्थ हैं। उन महात्मा की प्यारी पुत्री का नाम देवयानी है। उसे अपनी सेवाओं द्वारा आप ही प्रसन्न कर सकते हैं। दूसरा कोई इसमें समर्थ नहीं है। अपने शील स्वभाव, उदारता, मधुर व्यवहार, सदाचार तथा इंद्रिय संयम द्वारा देवयानी को संतुष्ट कर लेने पर आप निश्चय ही उस विद्या को प्राप्त कर सकेंगे। तब बहुत अच्छा कहकर बृहस्पति पुत्र कच्छ देवताओं से सम्मानित हो वहाँ से वृषपर्वा के समीप गए। राजन, देवताओं के भेजे हुए कच्छ तुरंत दानवराज वृषपर्वा के नगर में जाकर शुक्राचार्य से मिले और इस प्रकार बोले, भगवान, मैं अंगिरा ऋषि का पौत्र तथा साक्षात बृहस्पति का पुत्र हूँ। मेरा नाम कच्च है। आप मुझे अपने शिष्य के रूप में ग्रहण करें। ब्राह्मण, आप मेरे गुरु हैं। मैं आपके समीप रहकर एक हज़ार वर्षों तक उत्तम ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा। इसके लिए आप मुझे अनुमति दें। शुक्राचार्य ने कहा, कच्छ, तुम्हारा भलीभांति स्वागत है। मैं तुम्हारी प्रार्थना स्वीकार करता हूँ। तुम मेरे लिए आदर के पात्र हो, अतः मैं तुम्हारा सम्मान एवं सत्कार करूँगा। तुम्हारे आदर सत्कार से मेरे द्वारा बृहस्पति का आदर सत्कार होगा। वैशंपायन जी कहते हैं, तब कच्छ ने बहुत अच्छा कहकर महाकांतिमान कवि पुत्र शुक्राचार्य के आदेश के अनुसार स्वयं ब्रह्मचर्य व्रत ग्रहण किया। जन्मेजय नियत समय तक के लिए व्रत की दीक्षा लेने पर कच्छ को शुक्राचार्य ने भली भांति अपना लिया। कच्छ आचार्य शुक्र तथा उनकी पुत्री देवयानी दोनों की नित्य आराधना करने लगे। वे नवयुवक थे और यौवन में प्रिय लगने वाले कार्य, गायन और नृत्य करके तथा भांति भांति के बाजे बजाकर देवयानी को संतुष्ट रखते थे। भारत, आचार्य कन्या देवयानी भी युवावस्था में पदार्पण कर चुकी थी। कच उसके लिए फूल और फल ले आते तथा उसकी आज्ञा के अनुसार कार्य करते थे। इस प्रकार उसकी सेवा में संलग्न रहकर वे सदा उसे प्रसन्न रखते थे। देवयानी भी नियम पूर्वक ब्रह्मचर्य धारण करने वाले कच्छ के ही समीप रहकर गाती और आमोद प्रमोद करती हुई एकांत में उससे सेवा करती थी।
इस प्रकार वहाँ रहकर ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए कच के 500 वर्ष व्यतीत हो गए। तब दानवों को यह बात मालूम हुई। तदनंतर कच को वन के एकांत प्रवेश में अकेले गौएँ चराते देख बृहस्पति के द्वेष से संजीवनी विद्या की रक्षा के लिए क्रोध में भरे हुए दानवों ने कच को मार डाला। उन्होंने मारने के बाद उसके शरीर को टुकड़े टुकड़े कर दिया और कुत्तों और सियारों को बांट दिया। उस दिन गौएँ बिना रक्षक के ही अपने स्थान पर लौटी। जन्मेजय जब देवयानी ने देखा गौएँ तो वन से लौट आई और उनके साथ कच नहीं आए, तब उसने उस समय अपने पिता से इस प्रकार कहा, प्रभु, आपने अग्निहोत्र कर लिया और सूर्यदेव भी अस्ताचल को चले गए। गौएँ भी आज बिना रक्षक के ही लौट आई। तात तो भी कच नहीं दिखाई देते। पिताजी, अवश्य ही कच या तो मारे गए हैं या मर गए हैं। मैं आपसे सच कहती हूँ, उनके बिना जीवित नहीं रह सकूँगी। शुक्राचार्य ने कहा, बेटी, चिंता ना करो, मैं अभी आओ इस प्रकार बुलाकर मृत कच्च को जीवित किए देता हूँ। ऐसा कहकर उन्होंने संजीवनी विद्या का प्रयोग किया और कच्च को पुकारा। फिर तो गुरु के पुकारने पर कच विद्या के प्रभाव से हृष्टपुष्ट हो कुत्तों और सियारों के शरीर फाड़ फाड़ कर निकल आए और वहाँ प्रकट हो गए। उन्हें देखते ही देवयानी ने पूछा, आज आपने लौटने में विलंब क्यों किया? इस प्रकार पूछने पर कच ने शुक्राचार्य की कन्या से कहा, भामिनी, मैं सम्या, कुश आदि और काष्ठा का भार लेकर आ रहा था। रास्ते में थकावट और भार से पीड़ित हो एक वट वृक्ष के नीचे ठहर गया। साथ ही सारी गौएँ भी उसी वृक्ष की छाया में आकर विश्राम करने लगी। वहाँ मुझे देखकर असुरों ने पूछा, तुम कौन हो? मैंने कहा, मेरा नाम कच्छ है, मैं बृहस्पति का पुत्र हूँ। मेरा इतना कहते ही दानवों ने मुझे मार डाला और मेरे शरीर को चूर्ण करके कुत्ते और सियारों को बांट दिया। फिर वे सुखपूर्वक अपने घर चले गए। भद्रे, फिर महात्मा भार्गव ने जब विद्या का प्रयोग करके मुझे बुलाया, तब किसी प्रकार से पूर्ण जीवन लाभ करके यहाँ तुम्हारे पास आ गया हूँ। इस प्रकार ब्राह्मण कन्या के पूछने पर कच्छ ने उससे अपने मृत होने की बात सुनाई। तदनंतर पुनः देवयानी ने एक दिन अकस्मात कच्छ को फूल लाने के लिए कहा। विप्रवर कच्छ इसके लिए वन में गए। वहाँ दानवों ने उन्हें देखकर फिर उन्हें पीसकर समुद्र के जल में घोल दिया। जब उसके लौटने में विलंब हुआ, तब आचार्य कन्या ने पिता से पुनः यह बात कही। विप्रवर शुक्राचार्य ने कच्छ का पुनः संजीवनी विद्या द्वारा आवाहन किया। इससे बृहस्पति पुत्र कच्छ पुनः वहाँ आ पहुँचे और उनके साथ असुरों ने जो बर्ताव किया था, वह सुनाया।
तत्पश्चात असुरों ने तीसरी बार कच्च को मारकर आग में जलाया और उनकी जली हुई लाश का चूर्ण बनाकर मदिरा में मिला दिया तथा उसे ब्राह्मण शुक्राचार्य को ही पिला दिया। अब देवयानी पुनः अपने पिता से यह बात बोली, पिताजी, कच्च मेरे कहने पर प्रत्येक कार्य पूर्ण कर दिया करते हैं। आज मैंने उन्हें फूल लाने के लिए भेजा था, परंतु अभी तक वे दिखाई नहीं देते। तात जान पड़ता है वे मार दिए गए या मर गए। मैंने आपसे सच कहा है, मैं उनके बिना जीवित नहीं रह सकती। शुक्राचार्य ने कहा, बेटी, बृहस्पति के पुत्र कच मर गए। मैंने विद्या से उन्हें कई बार जलाया तो भी वे इस प्रकार मार दिए जाते हैं, अब मैं क्या करूँ? देवयानी, तुम इस प्रकार शोक ना करो, रो मत। तुम जैसी शक्तिशालिनी स्त्री किसी मरने वाले के लिए शोक नहीं करती। तुम्हें तो वेद, ब्राह्मण, इंद्र सहित सब देवता, वसुगण, अश्विनी कुमार, दैत्य तथा संपूर्ण जगत के प्राणी मेरे प्रभाव से तीनों संध्याओं के समय मस्तक झुकाकर प्रणाम करते हैं। अब उस ब्राह्मण को जलाना असंभव है। यदि जीवित हो जाए तो फिर दैत्यों द्वारा मार डाला जाएगा। अतः उसे जलाने से कोई लाभ नहीं। देवयानी बोली, पिताजी, अत्यंत वृद्ध महर्षि अंगिरा जिनके पितामह हैं, तपस्या के भंडार बृहस्पति जिनके पिता हैं, जो ऋषि के पुत्र और ऋषि के ही पौत्र हैं, उन ब्रह्मचारी कच्छ के लिए मैं कैसे शोक ना करूँ और कैसे ना रोऊं? तात, वे ब्रह्मचर्य पालन में रत थे, तपस्या ही उनका धन था। वे सदा ही सजग रहने वाले और कार्य करने में कुशल थे, इसलिए कच्छ मुझे बहुत प्रिय थे। वे सदा मेरे मन के अनुरूप चलते थे। अतः मैं भोजन का त्याग कर दूँगी और कच्छ जिस मार्ग पर गए हैं वहीं मैं भी चली जाऊँगी। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय देवयानी के कहने से उसके दुख से दुखी हुए महर्षि शुक्राचार्य ने कच्छ को पुकारा। दैत्यों के प्रति कुपित होकर बोले, इसमें तनिक भी संशय नहीं है कि असुर लोग मुझसे द्वेष करते हैं, तभी तो यहाँ आए हुए मेरे शिष्य को ये लोग मारे डालते हैं। ये भयंकर स्वभाव वाले दैत्य मुझे ब्राह्मणत्व से गिराना चाहते हैं, इसलिए प्रतिदिन मेरे विरुद्ध आचरण कर रहे हैं। इस पाप का परिणाम यहाँ अवश्य प्रकट होगा। ब्रह्म हत्या किसे नहीं जला देती, चाहे वे इंद्र ही क्यों ना हो। जब गुरु ने विद्या का प्रयोग करके बुलाया, तब उनके पेट में बैठे हुए कच भयभीत हो धीरे से बोले, भगवान, आप मुझ पर प्रसन्न हो, मैं कच्छ हूँ और आपके चरणों में प्रणाम करता हूँ। जैसे पुत्र पर पिता का बहुत प्यार होता है, उसी प्रकार आप मुझे भी अपना स्नेह भाजन समझें। वैशंपायन जी कहते हैं, उनकी आवाज़ सुनकर शुक्राचार्य ने पूछा, विप्र, किस मार्ग से जाकर तुम मेरे उदर में स्थित हो? ठीक ठीक बताओ। कच्छ ने कहा, गुरुदेव, आपके प्रसाद से मेरी स्मरण शक्तियों ने अभी साथ नहीं छोड़ा है। जो बात जैसे हुई, वह सब मुझे याद है। इस प्रकार पेट फाड़कर निकल जाने से मेरी तपस्या का नाश होगा। वह ना हो, इसलिए मैं यहाँ घोर कलेश में ही पड़ा रहना चाहता हूँ। आचार्य पाद, असुरों ने मुझे मारकर मेरे शरीर को जलाया और चूर्ण बना दिया। फिर उसे मदिरा में डालकर आपको पिला दिया। विप्रवर, आप ब्राह्मी, आसुरी और देवी तीनों प्रकार की मायाओं को जानते हैं। आपके होते हुए कोई इन मायाओं का उल्लंघन कैसे कर सकता है? शुक्राचार्य बोले, बेटी देवयानी, अब तुम्हारे लिए कौन सा प्रिय कार्य करूँ? मेरे वध से ही कच का जीवित होना संभव है। मेरे उदर को विदीर्ण करने के सिवाय और कोई उपाय नहीं है, जिससे मेरे शरीर में बैठा हुआ कच बाहर दिखाई दे। देवयानी ने कहा, पिताजी, कच का नाश और आपका वध ये दोनों ही शोक अग्नि के समान मुझे जला देंगे। कच के नष्ट होने पर मुझे शांति नहीं मिलेगी और आपका वध हो जाने पर मैं जीवित नहीं रह सकूँगी। शुक्राचार्य जी बोले, बृहस्पति के पुत्र कच, अब तुम सिद्ध हो गए, क्योंकि तुम देवयानी के भक्त हो और वह तुम्हें चाहती है। यदि कच्छ के रूप में तुम इंद्र नहीं हो तो मुझसे मृत संजीवनी विद्या ग्रहण करो। केवल एक ब्राह्मण को छोड़कर दूसरा ऐसा कोई नहीं है जो मेरे पेट से पुनः जीवित निकल सके। इसलिए तुम विद्या ग्रहण करो। तात, मेरे इस शरीर से जीवित निकलकर मेरे लिए पुत्र के तुल्य हो मुझे पुनः जला देना। मुझे गुरु से विद्या प्राप्त करके विद्वान हो जाने पर भी मेरे प्रति धर्मयुक्त दृष्टि से ही देखना। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, गुरु से संजीवनी विद्या प्राप्त करके सुंदर रूप वाले विप्रवर कच तत्काल ही महर्षि शुक्राचार्य का पेट फाड़कर ठीक उसी तरह निकल आए जैसे दिन बीतने पर पूर्णिमा की संध्या को चंद्रमा प्रकट हो जाते हैं। मूर्तिमान वेद राशि के तुल्य शुक्राचार्य को भूमि पर पड़ा देख कच ने अपने मृत गुरु को विद्या के बल से जलाकर उठा दिया और उस सिद्ध विद्या को प्राप्त कर लेने पर गुरु को प्रणाम करके वे इस प्रकार बोले, मैं विद्या से शून्य था। इस दशा में मेरे इन पूजनीय आचार्य जैसे मेरे दोनों कानों में मृत संजीवनी विद्या रूप अमृत की धारा डाली है। इसी प्रकार जो कोई दूसरे ज्ञानी महात्मा मेरे कानों में ज्ञान रूप अमृत का अभिषेक करेंगे, उन्हें भी मैं अपना माता पिता मानूँगा। जैसे गुरुदेव शुक्राचार्य को मानता हूँ। गुरुदेव के द्वारा किए हुए उपकार को स्मरण रखते हुए शिष्य को उचित है कि वह उनसे कभी द्रोह ना करे। जो लोग संपूर्ण वेदों के सर्वोत्तम ज्ञान को देने वाले तथा समस्त विद्याओं के आश्रयभूत पूजनीय गुरुदेव का उनसे विद्या प्राप्त करके भी आदर नहीं करते, वे प्रतिष्ठा रहित होकर पापपूर्ण लोकों को जाते हैं। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय विद्वान शुक्राचार्य मदिरापान से ठगे गए थे और अत्यंत भयानक परिस्थिति को पहुँच गए थे, जिसमें तनिक भी चेत नहीं रह जाता। मदिरा से मोहित होने के कारण वे उस समय अपने मन के अनुकूल चलने वाले प्रिय शिष्य ब्राह्मण कुमार कच को भी पी गए थे। यह सब देख और सोचकर वे महानुभाव कवि पुत्र शुक्र कुपित हो गए। मदिरा से मोहित होने के कारण वे उस समय अपने मन के अनुकूल चलने वाले प्रिय शिष्य ब्राह्मण कुमार कच्च को भी पी गए थे। यह सब देख और सोचकर वे महानुभाव कवि पुत्र शुक्र कुपित हो उठे। मदिरापान के प्रति उनके मन में क्रोध और घृणा का भाव जाग उठा और उन्होंने ब्राह्मणों का हित करने की इच्छा से स्वयं इस प्रकार घोषणा की। आज से इस जगत का जो कोई भी मंद बुद्धि ब्राह्मण अज्ञान से भी मदिरापान करेगा, वह धर्म से भ्रष्ट हो ब्रह्म हत्या के पाप का भागी होगा तथा इस लोक और परलोक दोनों में वह निंदित होगा। धर्मशास्त्रों में ब्राह्मण धर्म की जो सीमा निर्धारित की गई है, उसी में मेरे द्वारा स्थापित की हुई यह मर्यादा भी रहे और यह संपूर्ण लोक में मान्य हो। साधु पुरुष, ब्राह्मण, गुरुओं के समीप अध्ययन करने वाले शिष्य, देवता और समस्त जगत के मनुष्य मेरी बांधी हुई इस मर्यादा को अच्छी तरह सुने। ऐसा कहकर तपस्या की निधियों के निधि अप्रेमय शक्तिशाली महानुभाव शुक्राचार्य ने जिनकी बुद्धि को मोहित कर दिया था, उन दानवों को बुलाया और इस प्रकार कहा, दानवों, तुम सब मूर्ख हो। मैं तुम्हें बताए देता हूँ, महात्मा कच्छ मुझसे संजीवनी विद्या पाकर सिद्ध हो गए हैं। इनका प्रभाव मेरे ही समान है। ये ब्राह्मण ब्रह्म स्वरूप हैं। जिन महात्मा कच्छ ने देवताओं के लिए यह दुष्कर कार्य किया, उनकी कीर्ति कभी नहीं, नष्ट नहीं हो सकती। ये यज्ञ भाग के अधिकारी होंगे। ऐसा कहकर शुक्राचार्य जी चुप हो गए और दानव आश्चर्यचकित होकर अपने अपने घर चले गए।
कच्च ने एक हज़ार वर्षों तक गुरु के समीप रहकर अपना व्रत पूरा कर लिया। तब घर जाने की अनुमति मिल जाने पर कच्च ने देवलोक में जाने का विचार किया।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम्।